हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? मैं डॉक्टर सुशील आपका Physics में हेल्प चैनल में तहे दिल से स्वागत करता हूं। आजकल हम कर रहे हैं क्लास ट्वेल्थ की chemistry को, जिसके अंदर कर रहे हैं हम इसका चैप्टर नंबर टू जो कि है विलियन यानी कि SOLUTION। और पिछली क्लास में हमने आपको द्रव द्रव solutions के बारे में, द्रव द्रव विलयनों के बारे में बताया था। द्रव द्रव विलयन का अर्थ था कि जहां पर विलेय के रूप में भी एक द्रव का उपयोग किया जाए और विलायक के रूप में भी एक द्रव का उपयोग किया जाए, इस प्रकार के विलयन को द्रव द्रव विलयन कहते हैं। और आज हम चर्चा करेंगे किसकी, हमारा जो टॉपिक है NCERT का 2.4.3 जो कि है ठोस पदार्थों का द्रवों में विलयन एवं उनका वाष्पदाब। तो जब किसी ठोस को किसी द्रव में मिलाया जाता है तो जो विलयन तैयार होता है, अब उस विलयन की चर्चा करेंगे और साथ ही हम उसकी बात करेंगे वाष्पदाब की। आप सोच रहे होंगे कि सर ठोसों को द्रव में मिलाकर के जो विलयन बनाए गए उसकी चर्चा तो हम पहले कर चुके हैं, लेकिन वहां पर हमने वाष्पदाब के बारे में अपनी कोई बात नहीं करी थी। और यहां इस टॉपिक में हम देखेंगे कि जब किसी द्रव में कोई ठोस मिलाया जाता है जो कि अवाष्पशील ठोस होता है, अर्थात उसको गर्म करके वो वाष्प में परिवर्तित नहीं हो रहा है, तो इस प्रकार के ठोसों को यदि एक वाष्पशील द्रव में मिलाते हैं तो क्या प्रभाव पड़ता है उसके वाष्पदाब पर। तो पहले वाष्पदाब को हम समझ लेते हैं क्या होता है। हमने एक मान लेते हैं एक विलायक लिया, मैंने ले लिया एक विलायक, और विलायक आप मान लीजिए एग्जाम्पल में ले रहा हूं विलायक के रूप में, जैसे मैंने ले लिया एक जल। जल को किसी एक बंद बर्तन में हमने रखा और यह इस पे हमने क्या डाल दिया, जल डाल दिया। ये जल है, लिख भी लेते हैं ये क्या है, जल। अब जब इसको थोड़ा सा हम गर्म करते हैं तो ये जल क्या होता है, वाष्पीकृत हो जाएगा। इसका अर्थ है यह द्रव से कुछ अणु क्या हो जाएंगे, वाष्प रूप में यानी कि गैसीय रूप में परिवर्तित हो जाएंगे। तो ये यहां से निकल करके कहां चले जाते हैं, ऊपर की ओर चले जाते हैं ये अणु। ये हमारे क्या है, वाष्प है। किसकी वाष्प है, इसी जल की वाष्प है। अब इस वाष्प के द्वारा इस द्रव पर जो कि जल है उस पर जो दाब लगाया जाता है उसे हम कहते हैं उसका शुद्ध वाष्प दाब। क्या कहा हमने, इसके द्वारा इस द्रव की सतह पर जो दाब लगाया जाएगा उसे कहेंगे शुद्ध वाष्प दाब। और आप जानते हैं उसको हम प्रदर्शित करते थे P0 से, इससे हम क्या करते थे, प्रदर्शित करते थे। और अब हम ये देखेंगे कि यदि हम इस जल पे यदि क्या मिला दें, कुछ एक कोई एक ठोस मिला दें, तो अब की बार विलेय के रूप में मैंने क्या करा, विलेय के रूप में क्या मिला दिया, ठोस मिलाया। और ठोस कैसा है, ठोस है तो वह अवाष्पशील होगा, यानी कि वह गैसीय अवस्था में परिवर्तित होने वाला नहीं है। तो मैंने विलेय के रूप में कोई ठोस मिला दिया, ठोस कुछ भी हो सकता है, हमारा सोडियम क्लोराइड, यानी कि हम कह सकते हैं नमक हो सकता है, आप कह सकते हैं चीनी हो सकता है, आप कह सकते हैं यूरिया हो सकता है, मतलब विलायक में जो मिलाए रहे हम ठोस वो कुछ भी हो सकता है। तो उसको मिलाने से इस पर क्या फर्क पड़ेगा? तो पहली तो बात हमने यहां पर यह बात समझ ली कि यदि विलायक शुद्ध अवस्था में है, उसको थोड़ा गर्म करते हैं तो उसके कुछ अणु गैसीय अवस्था में चले जाते हैं और यह गैस जो कि जल एक प्रकार की वाष्प है, यह इस द्रव पर जो दाब लगाती है उसी को हम कह देते हैं उसका वाष्प दाब। तो अब हमने कहा वाष्प दाब का मान इतना है, और वाष्प दाब की भी एक कंडीशन होती है। यदि मैं टेम्परेचर को कांस्टेंट रख लूं, मान लेते हैं मेरा ताप का मान मैंने फिक्स कर दिया, मान लेते हैं मैंने 50 डिग्री सेंटीग्रेड कर दिया, तो 50 डिग्री सेंटीग्रेड पर इस फिक्स ताप पर क्या होंगे, धीरे धीरे द्रव से वाष्प निकलेगी और ऊपर की ओर क्या हो जाएगी, भाप इकट्ठी हो जाएगी या वाष्प इकट्ठी हो जाएगी, या आप कह सकते हैं जल के अणु गैसीय अवस्था में इकट्ठे हो जाएंगे और एक अवस्था आ जाएगी जिसे हम कहते हैं साम्यावस्था या गतिक साम्य, साम्यावस्था या गतिक साम्य। अब यह क्या होता है, हमने पहले भी एक्सप्लेन किया है। साम्यावस्था का अर्थ है कि एक ऐसी अवस्था जिस पर ऊपर उपस्थित वाष्प की मात्रा और नीचे जो हमारे पास द्रव है उन दोनों की मात्राएं नियत हो जाए, कांस्टेंट हो जाए। इसका अर्थ है कि जब ताप आपने फिक्स कर दिया तो जल से जितनी मात्रा में भाप बननी थी, वाष्प बननी थी, वो बन गई और वो यहां पर इकट्ठी हो गई। अब न तो वाष्प जल में परिवर्तित हो रही है और न जल और अधिक वाष्प में परिवर्तित हो रहा है। इसका मतलब इन दोनों की मात्राएं अब नियत हो गई, कांस्टेंट हो गई। तो ऐसी अवस्था को हम साम्यावस्था या गतिक साम्य कहते हैं। तो मेरे को लगता है इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। अब थोड़ा सा इस बारे में चर्चा करते हैं हम कि आखिर इसमें से वाष्प कैसे बनती है। जब आप ताप लगाते हो, इसके नीचे जल को गर्म करते हो, तो जल के ऊपर की ओर यहां पर क्या होते हैं, अणु होते हैं। ये हमारे अणु होते हैं। थोड़ा बड़ा बड़ा बना रहा हूं मैं जिससे आपको समझ में आ जाए। ये एक अणु, ये अणुओं की क्या होती है, इस प्रकार से कतारें होती हैं, ये अणु होते हैं। तो जैसे ही नीचे से ताप बढ़ता है, आप जानते हैं कि जो गर्म वस्तु होती है वो ऊपर की ओर जाती है और ठंडी कहां जाती है, नीचे। तो इस पूरे के पूरे जल में जिन अणुओं की ऊर्जा सबसे अधिक होगी, और ऊर्जा कैसे प्राप्त होगी उनको, जब हम इस जल को गर्म करेंगे। तो जब जल को गर्म करेंगे तो यानी कि जल के अणु क्या प्राप्त कर रहे हैं, उष्मीय ऊर्जा। उष्मीय ऊर्जा प्राप्त कर रहे हैं यानी कि उनकी ऊर्जा में वृद्धि हो रही है और वो गर्म हो रहे हैं। गर्म हो रहे हैं तो वो कहां चले जाएंगे, सबसे ऊपर वाले पृष्ठ पर चले जाएंगे।
और यह अणुओं की जब ऊर्जा एक नियत मान से अधिक हो जाती है तो जल के पृष्ठ को छोड़ करके ये कहाँ चले जाते हैं, ऊपर जो बंद खाली जगह है वहां पर स्थित हो जाते हैं। और यही प्रक्रिया चलती है तो हम कहते हैं द्रव जो है वो वाष्प अवस्था में क्या हो रहा है, परिवर्तित हो रहा है। द्रव जो है, जो द्रव अवस्था से गैस अवस्था में परिवर्तित हो रहा है, ये एक सामान्य प्रोसेस है। तो ध्यान देने वाली बात यहां पर क्या है कि शुद्ध अवस्था में यदि विलायक जल है तो शुद्ध अवस्था में सबसे ऊपर की सतह पर केवल जल के अणु ही रहते हैं और वही ऊष्मा पा करके वाष्प में परिवर्तित होते हैं। और यही वाष्प क्या लगाती है, इस जल पर या द्रव पर दाब लगाती है, जिसको कि हम क्या कह देते हैं, वाष्प दाब। ये क्या होता है हमारा वाष्प दाब। तो इतनी बात हमको समझ में आ गई होगी। अब हम चलते हैं कि जब हमने इस जल पर एक विलेय ठोस मिला दिया तो अब हमने कहा जो विलयन बनाया, कैसे बनाया, विलयन किससे बना, हम कहें एक द्रव से जो कि कैसा है, वाष्पशील, और दूसरा हमने क्या मिला दिया, इस पर एक ठोस मिला दिया। अब जब एक विलयन बनाते हैं तो देखिए विलयन बनने से क्या होगा, फिर से एक ऐसा बॉक्स बना रहे हैं। जब विलयन बनाएंगे तो यहां पर क्या होंगे, जल भी होगा, इस प्रकार से जल होगा, और जल में यदि मैं नमक मिलाऊं, सोडियम क्लोराइड मिलाऊं या कोई यूरिया मिला दिया जाए, कोई दूसरा पदार्थ मिला दिया जाए, शर्करा मिला दी जाए, चीनी मिला दी जाए, तो होगा क्या कि वह इसमें घुल जाएगी। सोडियम क्लोराइड यानी कि नमक भी जल में आसानी से घुल जाता है यदि मैं विलायक के रूप में जल लूं, और जो चीनी होती है वो भी आसानी से घुल जाती है। अब उनके घुलने पर जब वो घुल जाए मान लो, और तब मैं इस जल का ताप दोबारे से कितना कर दूं, ताप को मान लो 50 डिग्री सेंटीग्रेड कर दिया। ये ताप मैं अपनी तरफ से ले रहा हूं, ताप मैंने 50 डिग्री सेंटीग्रेड कर दिया। तो अब इस द्रव पर जो कि क्या है, एक विलयन है जिसमें एक द्रव है और एक ठोस है, इसलिए ये विलयन बना है। तो अब इस पर वाष्प दाब का मान क्या होगा, हमें यह समझना है। तो वाष्प दाब ज्यादा होगा या कम होगा पहले की अपेक्षा? यह शुद्ध अवस्था में था और यह हमारा क्या है, विलयन की अवस्था में। तो अब जो नया वाष्प दाब होगा, जो वाष्प के द्वारा या गैस के द्वारा इस द्रव पर दाब डाला जाएगा, वो शुद्ध विलायक की तुलना में कम होता है अथवा ज्यादा होता है, इसी बात को हमको समझना है। तो अब सोचिए कि जब जल पे मैंने एक ठोस के रूप में मान लो सोडियम क्लोराइड या शर्करा मैंने मिला दी, तो अब ऊपर की सतह पर क्या होगा, ऊपर की सतह पर दोनों के दोनों अणु आ जाएंगे, जल के अणु भी आएंगे और साथ में क्या होगा, शर्करा मिलाइए तो शर्करा का अणु भी आ जाएगा। तो जल के अणु कैसे हो जाएंगे, मान लेते हैं ये जल के अणु है, ये हमारे जल के अणु आ गए, ये जल के अणु आ गए। और इन जल के अणुओं के बीच बीच में हमने कहा कुछ किसके अणु आ जाएंगे, शर्करा के अणु आ जाएंगे। ये आ गए। तो अब जल के अणु कौन कौन से रह गए? पहले की तुलना में सतह पर, सतह पर शुद्ध जब विलायक लिया था, शुद्ध केवल जल था, तो उसकी सतह पर सारे के सारे जल के ही अणु थे। इसका अर्थ है कि सबसे ऊपरी सतह पर वाष्पशील द्रव के अणु सब जगह फैले हुए थे। लेकिन विलयन में ये जो काले काले हैं ये हमारे जल के अणु हैं, और जो नीले नीले हैं वो किसके हैं, सोडियम क्लोराइड के अणु कह लीजिए, या उसका मान लीजिए वो एक सूत्र होता है, क्योंकि हम जानते हैं वो एक यौगिक का निर्माण नहीं करता, NaCl sodium chloride मिलकर के एक सूत्र का निर्माण करता है। शर्करा मान लीजिए, तो शर्करा के क्या आगे बीच बीच में अणु आ गए। अब ये शर्करा के अणु तो वाष्पशील नहीं है ना, वाष्पशील कौन है, जल। तो अब जब इसका ताप 50 डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ाऊंगा तो इन दोनों के अणुओं की ऊर्जाएं बढ़ेगी। अब ऊर्जाएं बढ़ेगी तो जल के जो अणु होंगे वह तो क्या करेंगे, ऊर्जा पाकर के ऊपर की ओर चले जाएंगे, तो वाष्प उत्पन्न करेंगे, जबकि ये शर्करा के अणु अपने ही स्थानों पर बने रहेंगे। और क्योंकि ये वाष्पशील नहीं है, गर्म करने पर ये वाष्प में परिवर्तित नहीं होने वाले, इसलिए ये अपनी जगह पर ही बने रहेंगे। अब इससे क्या फर्क पड़ेगा? इससे फर्क यह पड़ेगा क्योंकि सबसे ऊपरी पृष्ठ पर जल के अणुओं की संख्या कम है, इसलिए 50 डिग्री सेंटीग्रेड पर जो वाष्प बनेगी वह भी क्या होगी, कम बनेगी। और जब ऊपर वाष्प कम बनेगी तो इसका अर्थ है कि जब वाष्प कम होगी तो वाष्प के द्वारा इस द्रव पर डाला गया वाष्प दाब भी क्या होगा, कम होगा। किसकी तुलना में, शुद्ध अवस्था की तुलना में। मुझे लग रहा है यह बात समझ में आ गई होगी कि एक बिल्कुल कॉमन सी बात है कि जब शुद्ध अवस्था में जल की सतह पर केवल जल के अणु थे तो उन्होंने ताप पाया तो सारे के सारे अणु एक समान रूप से ऊपर की ओर उठेंगे। लेकिन जब हम विलयन बना रहे हैं और हम कह रहे हैं ऊपरी सतह पर जल के अणुओं के बीच बीच में किसके अणु आ गए, हमने कहा उसके विलेय पदार्थ के जो ठोस अवस्था में था उसके अणु आ गए, तो वह तो वाष्पशील नहीं है। तो जल के अणुओं क्योंकि कम स्थानों पे हैं तो कम अणु ऊपर की ओर जाएंगे तो ऊपर कम वाष्प बनेगी, और वाष्प कम बनेगी तो उनके कारण द्रव पर लगने वाला वाष्प दाब भी कम होगा। तो इस बात को हमने समझ लिया। तो यहां पर क्या बन गए, अब की बार भी अणु वाष्प बन गई, तो यहां पर जो वाष्प दाब बनी वो पहले की तुलना में कम है। तो इस बात को हम लिखते हैं कि शुद्ध वाष्पशील विलायक द्वारा उत्पन्न वाष्प के द्वारा द्रव पर, द्रव पर लगाया गया वाष्पदाब अधिक होता है, अधिक होता है अपेक्षाकृत, अपेक्षाकृत किसके, द्रव तथा ठोस के विलयन में लगने वाले, अधिक होता है अपेक्षाकृत द्रव तथा ठोस के विलयन में लगने वाले वाष्पदाब के, वाष्पदाब के। तो मुझे लग रहा है अब इतनी बात आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। तो अब यदि हम कहीं एक ग्राफ प्लॉट करें तो ग्राफ प्लॉट किस लिए कर रहे हैं, हमने कहा ये हमने ग्राफ बना रहे हैं किस किस चीज के बीच में, एक तरफ हमारा क्या है वाष्प दाब और दूसरी तरफ हम क्या ले रहे हैं, आप कह सकते हैं हम मोल अंश ले लेते हैं। हमने क्या ले लिया, मोल अंश। ये दो, इन दोनों के बीच में ग्राफ ड्रॉ कर रहे हैं। अब जब हम देखते हैं कि जो वाष्प दाब का मान बढ़ता है और ये मोल अंश, आप ये मान के चलिए कि हम ये कह सकते हैं कि जैसे हमने अभी दो घटक लिए, दो घटक कौन कौन से लिए, एक हमने कहा द्रव लिया और एक ठोस लिया। तो हमने कहा एक घटक क्या लिया, द्रव तथा ठोस। ये द्रव क्या है, वाष्पशील, वाष्पशील, तो ये हमने ले लिया। और हमारा ठोस तो हम जानते हैं ये तो वाष्पशील नहीं होगा। अब यदि वाष्पदाब और मोल अंश के बीच में ग्राफ खींचे, अब मोल अंश किसका ले सकते हैं, मोल अंश मान लेते हैं मैं विलायक का ले रहा हूं, यहां पे लिख दिया विलायक का मोल अंश। तो हमारे पास जो शुद्ध अवस्था में, शुद्ध विलायक की अवस्था में, यानी कि इस वाली अवस्था में जो हमें ग्राफ मिलता है वो इस प्रकार से मिलता है। जैसे जैसे मोल अंश की संख्या बढ़ाएंगे वैसे वैसे दाब की मात्रा या वाष्प दाब की मात्रा बढ़ती चली जाएगी। और साथ ही आपको यह भी ध्यान रखना है कि जब हम इन वाले विलियंस की बात करते हैं तो इन विलयनों में इस ठोस के रूप में जो हम ठोस मिला रहे हैं वो कौन सा ठोस है, इस बात से फर्क नहीं पड़ता। इस ठोस की मात्रा कितनी है इस बात से फर्क पड़ता है। मेरी बात समझ रहे हैं? इस विलयन में मैंने कहा था कि विलायक के अणुओं के बीच बीच में, सबसे ऊपरी सतह पर विलायक के अणुओं के बीच बीच में किसके अणु आ जाते हैं, हमने कहा विलेय पदार्थ के अणु आ जाते हैं। तो अब इसके कारण, क्योंकि विलेय पदार्थ तो वाष्पशील नहीं है, केवल विलायक है, तो कम मात्रा में ऊपर की ओर वाष्प जाती है जिससे वाष्प दाब कम हो जाता है। लेकिन हमने कहा कि यह जो अणु है वो किसी के भी अणु हो, वो किसी भी चीज के अणु हो सकते हैं। तो विलेय पदार्थ कैसा है, ठोस कैसा है, इस बात पे फर्क नहीं पड़ता, उसकी मात्रा कितनी है इस बात पर फर्क पड़ता है। इसका अर्थ है कि यदि मैं मात्रा, ये जो हमने ठोस लिया इसको मैं ले लूं, मान लो मैंने यूरिया ले लूं, यूरिया, या फिर सुक्रोज ले लूं, सुक्रोज, इनमें से कुछ भी ले लूं, लेकिन उनके मोलों की संख्या समान लूं। मैं कहूं कि इसके इन दोनों की यदि मैं एक मोल लूं, कितना मोल लूं, एक मोल। अब वो एक मोल चाहे आप यूरिया का लीजिए चाहे आप सुक्रोज का लीजिए, इससे फर्क नहीं पड़ता। एक मोल यूरिया का लूंगा तो भी इसका जो वाष्पदाब होगा वो उतना ही रहेगा, और एक मोल सुक्रोज ले लूंगा तो भी इसका वाष्पदाब उतना ही रहेगा जितना कि यूरिया को लेने पर था। तो चाहे आप यूरिया लीजिए चाहे आप सुक्रोज लीजिए, इसका वाष्पदाब में जो कमी होनी होगी वो उतनी ही होगी, क्योंकि यहां मात्रा दोनों की आपने क्या ली है, सेम ली है। क्योंकि जैसे जैसे आप मात्रा बढ़ाओगे, एक मोल की जगह दो मोल करोगे, तीन मोल करोगे, सबसे ऊपरी सतह पर विलायक के अणुओं के बीच में विलेय पदार्थ के अणुओं की संख्या बढ़ती चली जाएगी, तो वाष्पदाब पे क्या पड़ेगा, फर्क पड़ेगा। इस बात का फर्क नहीं है कि आप कौन सा विलेय पदार्थ इस्तेमाल कर रहे हैं। तो मुझे लगता है ये चीज काफी आसान है, आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। जो हमने आपको बताया कि हमने कुल मिलाकर के इस चीज का ये रिजल्ट निकला कि शुद्ध अवस्था में कोई भी जो विलायक होता है उसका वाष्पदाब होता है अधिक, और इस अवस्था में जब विलयन में कोई ठोस मिला दिया जाता है, ठोस अवाष्पशीली होते हैं, जब मिलाते हैं तो वाष्पदाब में क्या आ जाती है, कमी आ जाती है। और यह जो कमी आती है यह इस बात पे फर्क नहीं पड़ता कि आपने कौन सा विलेय मिलाया है, बल्कि यह इस बात पे फर्क पड़ता है कि आपने कितनी मात्रा में वह ठोस कोई मिलाया है। तो प्यारे बच्चों, मुझे लगता है ये बात बिल्कुल क्लियर होगी होगी। ये हमारा एक सिंपल सा डायग्राम है कि विलायक के मोल अंश है। मोल अंश को आप जानते हैं किससे रिप्रेजेंट करते हैं, हम सीधे सीधे काई से रिप्रेजेंट करते हैं। और ये वाष्पदाब हमारा किससे रिप्रेजेंट होता है, पी से रिप्रेजेंट होता है। तो इन दोनों के बीच में एक यदि एक ग्राफ खींचा जाए तो वो ग्राफ इस प्रकार से आता है। इसका अर्थ है कि जैसे जैसे आप मोल अंश बढ़ा रहे हो विलायक का, वैसे वैसे दाब भी बढ़ रहा है। और इसका विपरीत भी बना सकते थे, यदि आप ठोस की बात करते जो हम विलेय पदार्थ मिला रहे हैं, यदि उसका मोल अंश बढ़ाएंगे तो यह ग्राफ धीरे धीरे क्या होगा, कम होगा, वाष्पदाब की मात्रा घटेगी। तो मुझे लगता है ये बात आपको समझ में आ गई होगी। आप इसे नोट कीजिए, फिर हम आगे कंटिन्यू करेंगे। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है आदर्श तथा अनादर्श विलयन, जिसको हम कहते हैं ideal and non ideal solution.
तो अभी तक हमने विलयनों के बारे में चर्चा करी। अब यहां पर हम विलयनों को दो भागों में विभाजित कर रहे हैं। एक को हम कहते हैं आदर्श विलयन और एक कहते हैं अनादर्श विलयन। अब दोनों में अंतर क्या है? काफी सिंपल, काफी साधारण सा अंतर है। आदर्श विलयन का अर्थ है कि वे सभी विलयन जो राउल्ट के नियम का सभी सांद्रताओं में पालन करें, यानी कि एक ऐसा विलयन जो सभी सांद्रताओं में राउल्ट के नियम का पालन करे, उसको हम क्या कहते हैं? आदर्श विलयन कहते हैं। तो पहले परिभाषा लिख लेते हैं, आदर्श विलयन, जिसे हम कहेंगे IDEAL SOLUTION. तो परिभाषा क्या लिखेंगे? ऐसे विलयन, ऐसे विलयन जो सभी सांद्रताओं में, सांद्रताओं, सांद्रताओं जिसको इंग्लिश में कहते हैं कंसंट्रेशन, सभी सांद्रताओं में राउल्ट के, राउल्ट के नियम का, नियम का पालन करते हैं, पालन करते हैं, आदर्श विलयन कहलाते हैं, आदर्श विलयन कहलाते हैं। तो मुझे लगता है परिभाषा तो काफी आसान है। अब इसमें देखिए दो शब्द आए, एक आया है हमारे पास सांद्रताएं। सभी सांद्रताओं में सांद्रता क्या हुई? सांद्रता की हमने चर्चा करी थी इस चैप्टर के इस स्टार्टिंग में। हमने कहा था किसी विलयन की सांद्रता को व्यक्त करने के कई सारे तरीके हैं, जहां हमने आपको वहां द्रव्यमान प्रतिशत, आयतन प्रतिशत, मोल अंश, मोलरता, मोललता, फिर नॉर्मेलिटी, फॉर्मेलिटी, इन सब चीजों से जो चीजें बताई थी वो सब सांद्रताओं को प्रदर्शित करती है। और सांद्रता क्या है? एक लाइन में यदि मैं बोलूं तो सांद्रता का अर्थ होता है किसी विलयन में विलेय पदार्थ की कितनी मात्रा है, उसे हम उसकी क्या कहते हैं, सांद्रता से प्रदर्शित करते हैं। यदि विलेय पदार्थ कम है तो हम कहेंगे विलयन कम सांद्र है, यदि विलेय पदार्थ की विलयन में मात्रा ज्यादा है तो हम कहेंगे वह क्या है, हम कह सकते हैं कि उसकी सांद्रता ज्यादा है। और आपको ध्यान हो हमने सांद्रता को दो आधार पर व्यक्त किया था। एक हमने कहा था गुणात्मक आधार पर, एक करा था मात्रात्मक आधार पर। जहां गुणात्मक आधार पर हम सांद्रता को कहते थे कि वह हम दो प्रकार से प्रदर्शित करते थे, एक कहते थे तनु विलयन, एक कहते थे सांद्र विलयन। तनु विलयन का अर्थ जिस ऐसा विलयन जिसमें विलेय पदार्थ की मात्रा बहुत कम हो उसे कहते थे तनु विलयन, और ऐसा विलयन जिसमें विलेय पदार्थ की मात्रा अधिक हो उसे हम कहते थे सांद्र विलयन। तो ये तो हमारा था गुणात्मक आधार पर सांद्रताओं को प्रदर्शित करने का तरीका। और मात्रात्मक आधार पर कौन सा था? जैसे अभी मैंने आपको बताया, द्रव्यमान प्रतिशत, आयतन प्रतिशत, और इसके अलावा हमने कहा मोल अंश, उसके अलावा मोलरता, मोललता, फॉर्मेलिटी, नॉर्मेलिटी, जितनी भी ये चीजें थी उस टॉपिक पे हमने कराई थी, वे सब सांद्रता को प्रदर्शित करती। तो अर्थ समझ में आ गया होगा कि विलयन में कितना विलेय है, यही क्या है उसकी सांद्रता है। तो ये कहते हैं ऐसा विलयन जो सभी सांद्रताओं पर राउल्ट के नियम का पालन करे। अब राउल्ट का नियम क्या था? राउल्ट का नियम यह कहता था कि किसी भी विलयन में जो हमारा विलेय पदार्थ है या कोई भी अवयव है, उसके द्वारा जो वाष्प दाब डाला जाता है वह उसके मोल अंश के अनुक्रमानुपाती होता है। यह हमारा क्या होता था? राउल्ट का नियम होता था। जहां हमने राउल्ट के नियम को आपको ध्यान हो, हम करते थे किससे प्रदर्शित? पी अनुक्रमानुपाती हमारा होता था, किससे? काई से प्रदर्शित करते थे। और ध्यान हो तो यहां लिखते थे पी अनुक्रमण, यदि हम आई आई ले लें, कोई अवयव है उसका नाम हमने आई ले लिया, तो पी आई बराबर P I zero into X I के बराबर होता था। ये किसका नियम की बात कर रहे हैं? ये हम कह रहे हैं राउल्ट का नियम, राउल्ट का नियम। और जहां पी आई जीरो क्या होता था? शुद्ध अवस्था में उस अवयव का वाष्प दाब, यानी कि जब उसमें कोई अशुद्धि नहीं मिलाई गई है उस अवस्था में। एक्स आई क्या होता था, जिसे हम काई कहते थे, ये क्या है? उसका मोल अंश। और पी आई क्या है? विलयन में उसका जो हम कहेंगे आंशिक वाष्प दाब जो होगा उसे हम पी आई से रिप्रेजेंट करते थे। तो दोनों शब्द मैंने आपको बता दिए, एक सांद्रता का क्या अर्थ है और एक राउल्ट का नियम क्या अर्थ है, ये दोनों बता दिए। तो अब मुझे लगता है परिभाषा क्लियर होगी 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 कि ऐसे सभी विलयन जो सभी सांद्रताओं पर, यानी कि चाहे विलयन में आपने कम विलेय मिलाया हो, चाहे ज्यादा मिलाया हो, चाहे बहुत ज्यादा मिलाया हो, सारी सांद्रताओं पर राउल्ट के नियम का पालन करें, ऐसे विलयनों को हम कहते हैं आदर्श विलयन। और इन आदर्श विलयनों के अंदर दो गुण होने आवश्यक हैं। कौन कौन से? पहला गुण, पहला गुण हम ये कहते हैं कि जब किसी विलयन को तैयार किया जाता है उसके विलायक में उसके विलेय को डाल करके, विलयन कैसे तैयार होता है? एक विलायक में एक विलेय मिला दीजिए, विलयन तैयार हो गया। जब विलायक में विलेय मिलाया जाता है तो वहां पर दो प्रकार की हम कह सकते हैं संभावनाएं उत्पन्न होती है। पहली संभावना कि हो सकता है विलेय को मिलाते समय क्या हो, ऊष्मा उत्पन्न हो, उस वह विलयन क्या करे, ऊष्मा उत्पन्न करे। तो ऐसी जो हमारी रिएक्शंस होती हैं उनको कहते हैं ऊष्माक्षेपी अभिक्रियाएं।
और दूसरी संभावना क्या है कि हमने विलायक में विलेय पदार्थ को माला, डाला, मिक्स करा, तो वो क्या करे, बाहर से ऊष्मा को खींचे, यानी कि वहां ऊष्मा की कमी हो रही है। और इस प्रकार की जो हमारी अभिक्रियाएं होती हैं उसे हम कहते हैं ऊष्मा शोषी अभिक्रिया। लेकिन यदि आदर्श विलयन तैयार हो रहा है तो वहां पर न तो ऊष्मा शोषी अभिक्रिया उत्पन्न होगी, न ऊष्मा क्षेपी अभिक्रिया उत्पन्न होगी। और इसी बात को हम कहते हैं उसकी जो हम कह सकते हैं एंथैल्पी जो होगी विलयन की, वह क्या होगी, शून्य होगी। तो इसका अर्थ है कि विलयन की एंथैल्पी शून्य होती है, शून्य होती है। और कैसे प्रदर्शित करते हैं, ऐसे, इसमें क्या लिख लेंगे, मिश्रण, मिश्रण या विलयन। और एंथैल्पी को किससे प्रदर्शित करते हैं, एच। डेल्टा एच जो कि मिश्रण की है वो किसके बराबर होगी, जीरो के बराबर होगी। एंथैल्पी मैंने बता दी, एंथैल्पी का अर्थ होता है कि कोई जब अभिक्रिया घटित होती है तो उस अभिक्रिया में ऊष्मा का उत्पन्न होना अथवा ऊष्मा का लॉस होना, तो वही हमारी क्या कहलाती है, एंथैल्पी कहलाती है। तो यहां हमने यह बात बता दी कि आदर्श विलयन की जो एंथैल्पी होती है वो क्या होती है, शून्य होती है। दूसरी बात, दूसरा नियम इसमें होता है कि आयतन में परिवर्तन, आयतन में परिवर्तन शून्य होता है, शून्य होता है, यानी कि डेल्टा किसका, मिश्रण का जो V होगा, V यानी कि आयतन, delta V is equal to zero. अब इसका अर्थ क्या हुआ, इसका अर्थ यह हुआ कि हम जानते हैं जब विलयन तैयार होता है तो एक विलायक का आयतन होता है और एक विलेय का आयतन होता है, और जब मिश्रण तैयार होता है तो हम कह सकते हैं सामान्य स्थिति में विलायक के आयतन और विलेय के आयतन को जोड़ देने पर हमें विलयन का आयतन प्राप्त हो जाता है। और यदि ऐसा हो तो हम कहेंगे वह कैसा विलयन है, आदर्श विलयन है, यानी कि IDEAL SOLUTIONS है। तो हम क्यों कह रहे हैं कि डेल्टा वी की वैल्यू जीरो, डेल्टा वी का अर्थ है अंतर, यानी कि आयतन में अंतर। ऐसा ना हो कि मैंने पचास एम एल मान लो क्या ले लिया, विलायक ले लिया, और उसमें पांच एम एल मैंने क्या मिला दिया, विलेय मिला दिया, तो पचास और पांच कितना होना चाहिए था, पचपन होना चाहिए था, लेकिन क्या हो वो पचपन की जगह हो जाए साठ, तो क्या हो गया, आयतन बढ़ गया। तो ऐसी घटना नहीं होनी चाहिए। या फिर हमने कहा विलेय हमारा कितना था, पचास, विलायक पचास एम एल था और जो विलेय था वो हमारा पांच एम एल था, और जब हमने मिलाया तो पता चला जो विलयन का जो आयतन मिला वो पचपन मिलना चाहिए था, लेकिन मिला कितना, केवल बावन, यानी कि तीन कम हो गया। तो यही हमारा क्या कहलाता है, डेल्टा आयतन, यानी कि आयतन में कमी। यदि आदर्श विलयन होगा तो उसके आयतन में न तो किसी प्रकार की वृद्धि होगी और न किसी प्रकार की कमी होगी। जो विलयन का आयतन होगा वो विलायक और विलेय के आयतन के योग के बराबर होगा।
तो इसीलिए मैंने कहा है कि आयतन में परिवर्तन क्या होता है, शून्य होता है। तो यदि किसी में यह दोनों के दोनों गुण पाए जाएं किसी विलयन में, तो हम कहेंगे कि वह कैसा विलयन होगा, आदर्श विलयन होगा। तो मुझे लग रहा है यह बात आपको समझ में आ गई होगी। अब यदि हम एग्जाम्पल की बात करें कि आखिर क्या कुछ ऐसे एग्जाम्पल हैं, तो बिल्कुल हैं। हम कहें बेंजीन ले लीजिए, जैसे बेंजीन है, बेंजीन में आप टाउलिन मिला दीजिए तो यह कैसा बनता है, एक आदर्श विलयन बनेगा। या हम कहें आप एन हेक्सेन ले लीजिए और इसमें मिला दीजिए एन हेप्टेन, तो जो विलयन बनेगा ये क्या बनेगा, आदर्श विलयन बनेगा। तो इस तरह हम कहें ब्रोमो, हमने क्या लिया, ब्रोमो एथेन ले लिया, इसमें हमने मिला दिया क्लोरोएथेन, तो जो विलयन बनेगा वो कैसा बनेगा, आदर्श विलयन बनेगा। तो ये तीनों के तीनों जो एग्जाम्पल हैं ये किसके एग्जाम्पल हैं, आदर्श विलयन के उदाहरण हैं। ये क्या है, आदर्श विलयन के उदाहरण हैं। इसका अर्थ है इन तीनों रिएक्शंस में न तो किसी प्रकार की कोई एंथैल्पी उत्पन्न होती है और न किसी प्रकार की हम कह सकते हैं कि आयतन में कोई परिवर्तन आता है। तो यह सारे के सारे जो भी बन के तैयार होंगे वो हमारे क्या होंगे, आदर्श विलयन तैयार होंगे। तो आदर्श विलयन तो हम समझ ही आगे। अब समझें कि अनादर्श विलयन कौन से होते हैं, यानी कि नॉन आइडियल सॉल्यूशन कौन से होते हैं। तो हम दूसरा समझते हैं जिसे हम कहते हैं अनादर्श विलयन, जिसे हम कहते हैं non ideal solution, non ideal solution. तो इसकी परिभाषा भी बिल्कुल हम यहां की परिभाषा से दे सकते हैं, बिल्कुल इसकी विपरीत परिभाषा होगी। इसने कहा था आदर्श विलयन ऐसे विलयन जो सभी सांद्रताओं पर राउल्ट के नियम का पालन करते हैं आदर्श विलयन कहलाते हैं। और अनादर्श विलयन क्या होंगे, जो सभी सांद्रताओं पर राउल्ट के नियम का पालन न करें। तो क्या लिखेंगे परिभाषा, ऐसे विलयन जो सभी सांद्रताओं में सांद्रताओं में राउल्ट के नियम का पालन नहीं करते करते अनादर्श विलयन कहलाते हैं, अनादर्श विलयन कहलाते हैं। तो मुझे लगता है यह बात आपको समझ में आ गई होगी कैसे विलयन कहलाएंगे, अनादर्श विलयन। अब यदि ये राउल्ट के नियम का पालन नहीं करते, और हमने कहा था राउल्ट का नियम क्या होता है कि जो वाष्प दाब होता है वह मोल अंश के अनुक्रमानुपाती होता है।
अब यदि ये राउल्ट के नियम का पालन नहीं कर रहे हैं तो इसका अर्थ है जो वाष्प दाब है वो मोल अंश के अनुक्रमानुपाती नहीं होगा। यानी कि या तो वाष्प दाब जो राउल्ट के नियम से जो वाष्प दाब आना चाहिए था अनादर्श विलयनों में, या तो उससे ज्यादा आएगा या फिर उससे कम आएगा। तो कैसे समझते हैं, मैंने कहा मान लेते हैं मैंने यहां पर एक डायग्राम बना रहा हूं, ये इस तरीके का मैंने एक डायग्राम बनाया। यहां पर मैंने कहा कि मान लेते हैं कोई एक हमारे पास पदार्थ है, तो क्योंकि एक विलेय लिया एक विलायक लिया है, तो विलेय का तो हमने कहा ये एक का ऐसे है और दूसरे का हमने ले लिया, बल्कि ऐसे भी नहीं बनाएंगे इसे, पहले राउल्ट के नियम का ही बना लेते हैं। तो एक का हमने ऐसे बना दिया और दूसरे का मैंने बना दिया इस प्रकार से। ऐसा हमने पहले भी बना रखा है एक डायग्राम, ये इस प्रकार से। तो एक तरफ क्या है, वाष्प दाब, और ये नीचे की ओर क्या है, मोल अंश। यहां पर क्या है, यदि इसको वन ले लूं, इस वाले को मैं लेता हूं वन, इस वाले को लेता हूं टू, तो वन के लिए यहां एक्स वन बराबर जीरो होगा और यहां पर एक्स वन बराबर वन होगा। मोल अंश यहां पर जीरो है, यहां पर पूरा का पूरा एक है। और दूसरे के लिए देखें, इस वाले के लिए, तो यहां पर क्या होगा, हम कहें इसके लिए एक्स टू बराबर जीरो और एक्स टू बराबर वन, तो ये हमारा वन का, ये हमारा टू का, ये इनके वाष्प दाब के डायग्राम हो गए। किसके नियम के अनुसार? राउल्ट के नियम के अनुसार। तो जो विलयन का वाष्प दाब होगा कैसे प्रदर्शित करेंगे, उसका मिनिमम मान यहां से शुरू होगा और अधिकतम मान यहां तक होगा। यानी कि मैं विलयन को कह सकते हैं वाष्प दाब को ऐसे दो लाइनों से प्रदर्शित कर रहा हूं। एक ही लाइन बनानी बहुत थी, लेकिन थोड़ा आपको पता चल जाए ये सॉल्यूशन का है, ये हमारा किसका आ गया, विलयन का। विलयन का वाष्प दाब ऐसे। ये किसके नियम के अकॉर्डिंग है, ये राउल्ट के नियम के अकॉर्डिंग है, राउल्ट का नियम, उसके अनुसार ऐसा आना चाहिए। लेकिन अनादर्श विलयन की यदि बात करें तो यह इस प्रकार से नहीं आते, जैसे राउल्ट के नियम में आ रहे हैं ये ऐसे नहीं आएंगे। तो कैसे आएंगे, या तो ये इससे ये वाला ज्यादा हो जाएगा या इससे कम हो जाएगा। वैसे ये वाला भी या तो वाष्पदाब ज्यादा हो जाएगा या वाष्पदाब कम हो जाएगा, मोल अंश वैसे रहेगा। इसी प्रकार जो हमारा परिणामी विलयन का आएगा वो हो वाष्पदाब या तो ज्यादा होगा या फिर कम होगा। तो राउल्ट का नियम यह कहता है कि जो वाष्पदाब होता है वो मोल अंश के अनुक्रमानुपाती होता है, और यदि ये राउल्ट के नियम का पालन नहीं कर रहे हैं इसका अर्थ है कि वाष्पदाब मोल अंश के अनुक्रमानुपाती नहीं होगा। अब नहीं होगा तो दो कंडीशन आएगी, या तो ज्यादा होगा या फिर कम होगा। इन्हीं दोनों कंडीशंस पे अब हम क्या करेंगे, अपनी डिटेल में चर्चा करेंगे। तो आप चाहें तो इसे एक बार उतार लीजिए, फिर हम आगे कंटिन्यू करेंगे।
तो प्यारे बच्चों, अभी हमने समझा आदर्श विलयन और अनादर्श विलयन क्या होते हैं। हमने कहा अनादर्श विलयन वह विलयन है जो कि सभी सांद्रताओं पर राउल्ट के नियम का पालन न करे। और राउल्ट के नियम का पालन न करने का कारण हमने कहा राउल्ट का नियम यह कहता है कि जो वाष्पदाब होता है वह मोल के यानी कि मोल अंश के अनुक्रमानुपाती होता है। अब यदि राउल्ट के नियम का पालन नहीं होगा तो जो वाष्पदाब होगा वो मोल के जो मोल अंश है उसके अनुक्रमानुपाती होगा। अनुक्रमानुपाती नहीं होने का अर्थ है या तो वो उससे ज्यादा होगा या फिर उससे कम होगा। तो जब जो वाष्पदाब होता है वो राउल्ट के नियम के अनुसार जो वाष्पदाब कैलकुलेट होकर आता है उससे ज्यादा हो जाए वाष्पदाब का मान, तो उसे हम कहते हैं धनात्मक विचलन। और जब कम हो जाए तो वो होता है ऋणात्मक विचलन। तो अब हम इन दोनों स्थितियों पर डिटेल में चर्चा करेंगे। तो पहला मैं ले रहा हूं जिसको हम कहते हैं धनात्मक विचलन। क्या कहा हमने? धनात्मक विचलन, जिसे हम कह देते हैं पॉजिटिव डेविएशन। अब धनात्मक विचलन का क्या अर्थ हुआ, इसकी परिभाषा यदि लिखें, जैसा मैंने आपको बोला कि जब किसी विलयन में जो वाष्पदाब होता है वो राउल्ट के नियम के अनुसार प्राप्त होने वाले वाष्पदाब से ज्यादा आए तो इसे हम कहते हैं धनात्मक विचलन। तो क्या कहा मैंने? जब किसी विलयन में किसी विलयन का वाष्पदाब राउल्ट के नियमानुसार नियमानुसार प्राप्त वाष्पदाब से वाष्पदाब से अधिक होता है अधिक होता है तो इसे धनात्मक विचलन कहते हैं। तो इसे अनादर्श विलयन का लिख लेते हैं, अनादर्श विलयन का धनात्मक विचलन कहते हैं, धनात्मक विचलन कहते हैं। तो इतनी बात समझ में आ गई। अब ये तो समझ में आ गया कि ठीक है कि वो राउल्ट के नियम का पालन नहीं कर रहा है और जो वाष्पदाब है वो राउल्ट के नियम के अनुसार यदि जितना आना चाहिए था उससे ज्यादा आ रहा है, तो ठीक है, वो धनात्मक विचलन हो गया। अब बात ये आती है कि आखिर ये होता कैसे है, इस चीज को हम समझते हैं। मैंने, हम जानते हैं जो हमारा विलयन बनता है ये दो चीजों से मिलकर के बन गया। एक हमारा हो गया विलेय और दूसरे क्या हो गया, विलायक। यही हो गया ना। मान लेते हैं विलेय के अणुओं को मैं ए से प्रदर्शित कर रहा हूं और विलायक के अणुओं को मैं बी से प्रदर्शित कर रहा हूं। तो विलेय और विलायक के अणुओं के मध्य पे एक आकर्षण बल कार्य करता है जिसे अंतराण्विक आकर्षण बल कहते हैं। तभी विलेय के छोटे-छोटे अणु आपस में मिलकर के एक समूह का निर्माण करते हैं, तभी तो वो पदार्थ तत्व बनाएंगे। और ठीक उसी प्रकार विलायक के अणु भी आपस में मिल करके समूह बना करके, जब अंतराणविक बल ज्यादा होगा अणु अणुओं के बीच में, तभी तो वो आपस में जुड़े हुए रहेंगे। तो इसका अर्थ है कि इसके अणुओं के बीच में जो बल लगेगा उसे हम कहेंगे ए ए अंतराण्विक बल, ए ए के बीच में अंतराण्विक बल जो लग रहा है। इसी प्रकार विलायक के दो अणुओं के बीच में जो बल लग रहा है वो लग रहा है बी बी अंतराण्विक बल। अब जब हमने इन विलयन, विलेय और विलायक को आपस में मिला दिया तो अब इसके अणुओं का, इसके अणु क्या हो जाएंगे ए, और इसके अणु क्या हो जाएगा बी। इन दोनों के बीच भी क्या लगेगा, अंतराण्विक बल लगेगा। अब यदि इस ए और बी के बीच में ए क्या है, विलेय पदार्थ का अणु है, बी क्या है, विलायक का अणु है। यदि इन दोनों के बीच में लगने वाला आकर्षण बल ए ए के बीच में लगने वाले आकर्षण बल और बी बी के बीच में लगने वाले आकर्षण बल से कम हो तो हम कहेंगे धनात्मक विचलन होता है। मेरी बात समझ में आ रही है आपको? हमने कहा यदि विलेय पदार्थ के अणुओं के बीच में लगने वाला आकर्षण बल यानी कि ए ए के बीच में लगने वाला आकर्षण बल और इसी प्रकार विलायक के अणुओं के बीच में यानी कि बी बी के बीच में लगने वाला आकर्षण बल यह हो ज्यादा, किसकी अपेक्षा, विलेय तथा विलायक के अणुओं के बीच लगने वाले आकर्षण बल की तुलना में वह ज्यादा हो तो हम कहेंगे इस प्रकार के अनादर्श विलयन में जो हम विचलन देखते हैं वह होता है हमारा धनात्मक विचलन। तो लिख सकते हैं इसको, हम यहां लिखते हैं ए बी के, ए बी के बीच लगने वाला, लगने वाला आकर्षण बल, आकर्षण बल, अंतराण्विक भी लिख सकते हो, अंतर आणविक आकर्षण बल कम होता है, कम होता है ए ए तथा बी बी के बीच लगने वाले आकर्षण बल से, आकर्षण बल से। तो तब क्या होता है, कौन सा विचलन होता है, धनात्मक विचलन होता है।
अब एक्सप्लेन कैसे करें इस बात को, इसको एक्सप्लेन करने का देखिए तरीका क्या है। जब अणुओं के बीच में आकर्षण बल ज्यादा होता है तो वह वाष्पित कम होते हैं। मेरी बात पे ध्यान दीजिएगा, मैंने कहा कि जब अणुओं के बीच में आकर्षण बल ज्यादा होता है, हम, हम यदि उनको कहीं से ऊष्मा दें, ऊर्जा दें, और अणुओं अणुओं के बीच में लगने वाला आकर्षण बल मजबूत हो तो वो थोड़ी सी ऊष्मा से, थोड़ी सी ऊर्जा से विचलित नहीं होते, वेपराइज नहीं होते, वाष्प अवस्था में नहीं पहुंचते। इसीलिए तो आपने देखा होगा कि जो ठोस जो हमारे होते हैं उनका हम कहते हैं गलनांक काफी ऊंचा होता है। क्यों होता है ऊंचा? क्योंकि ठोस के अणुओं के बीच में लगने वाला आकर्षण बल बहुत शक्तिशाली होता है, तो वो जल्दी से क्या होते हैं, द्रवित नहीं होते। और हम यदि गैसों की बात करें या फिर हम कहते हैं, इसकी बात करें, द्रवों की बात करें, उनको यदि गर्म करते हैं तो उनको क्वथनांक जल्दी आ जाता है, क्योंकि उनके अणुओं के बीच में लगने वाला जो आकर्षण बल होता है वह क्या होता है, ठोसों की तुलना में कम होता है। तो यहां इसी बात को आपको समझना है, क्योंकि बी बी के बीच में लगने वाला आकर्षण बल है ज्यादा, तो ये क्या होगा, कम वाष्पित। आकर्षण बल, आकर्षण बल ज्यादा तो कम वाष्पित, वाष्प, कम वाष्पशील कह दीजिए इसे, कम वाष्पशील होगा। इसका आकर्षण बल ज्यादा है, ये कम वाष्पशील होगा। इसका आकर्षण बल ज्यादा है तो ये भी कम वाष्पशील होगा। लेकिन इन दोनों के बीच में लगने वाला आकर्षण बल क्या हो गया, कम, तो ये अधिक वाष्पशील। ये अधिक वाष्पशील होंगे तो इसका मतलब क्या हुआ कि जिस बर्तन में, ये हमने बर्तन बना दिया, इस बर्तन में, बंद बर्तन में जहां हमने ए तथा बी को आपस में मिला रखा था, ये हमने ए बना दिया और यह हमने क्या कर दिया, बी बना दिया। ये दोनों के दोनों ले लिए, एक विलय हो गया, एक विलायक हो गया। तो जब जिस बर्तन में इसको मिलाया था, यदि ए तथा बी के बीच में आकर्षण बल कम होगा तो यहां से ज्यादा वाष्प ऊपर की ओर जाएगी, और ज्यादा वाष्प ऊपर की ओर जाएगी तो वाष्प दाब क्या होगा, ज्यादा होगा। तो वाष्प दाब क्या होता है, सामान्य स्थिति में राउल्ट के नियम से ज्यादा वाष्प दाब हमें प्राप्त होता है। मेरी बात समझ में आ गई होगी अब आपको। अब इसको यदि डायग्राम से शो करें तो कैसे डायग्राम इसका बनाएंगे, डायग्राम ऐसे बना सकते हैं। ये बना लिया, मान लेते हैं ये ए का मान यहां पर है जीरो और ए का मान यहां पर कितना है, एक। दूसरा उल्टा, बी का मान यदि यहां पर वन लेते हैं तो बी का मान यहां पर क्या हो जाता है, जीरो। यहां पर हम लेते हैं कि एक इस प्रकार से गया और दूसरा हम कहते हैं इस प्रकार से गया। ये कम ज्यादा लाइनें क्यों बना रहे हैं, बल्कि इसको ऐसे नहीं बनाना है, इसको हम स्ट्रेट बनाएंगे। तो ए इस प्रकार से गया, ये जीरो था, यहां से यहां पर पहुंच गया एक, बी यहां पर जीरो था और यहां से यहां पर गया तो क्या हो गया एक। ये हमारा क्या है, वाष्प दाब, ये वाष्प दाब है। इस पर वाई अक्ष पर इधर भी और इधर भी क्या है, वाष्प दाब। और तो परिणामी वाष्प दाब क्या होता है, परिणामी वाष्प दाब ऐसे प्राप्त होता है हमारे को, इस प्रकार से वाष्प दाब हमारे को प्राप्त होता है, परिणामी वाष्प दाब। पर यह डायग्राम कब का है, यदि विलियन राउल्ट के नियम का पालन करे सभी सांद्रताओं पे। लेकिन हम तो अनादर्श विलयन की बात कर रहे हैं ना, ये तो राउल्ट के नियमों का सभी सांद्रताओं पे पालन नहीं करेगा ना, नहीं करेगा तभी तो हम इतनी चर्चा कर रहे हैं। और क्यों हम यहां पर चर्चा कर रहे हैं, हम कह रहे हैं ए ए के बीच में लगने वाला आकर्षण बल ज्यादा है, किससे, ए और बी के अणुओं के बीच लगने वाले आकर्षण बल से। ठीक इसी प्रकार बी बी के अणुओं के बीच में लगने वाला आकर्षण बल ज्यादा है, किसकी अपेक्षा, ए तथा बी के अणुओं के बीच लगने वाले आकर्षण बल से। और इनके बीच में यदि आकर्षण बल कम होगा तो ये जल्द ज्यादा वेपराइज होंगे, बहुत सारी यहां पर क्या हो जाएगी, वाष्प हो जाएगी, उसके कारण वाष्प दाब का मान भी ज्यादा होगा। और ऐसी स्थिति में ये जो डायग्राम बनेगा, यह डायग्राम हमारा ऐसा हो जाएगा, यानी कि ये राउल्ट के नियम का था और अब की बार हम कहें इस डायग्राम को ऐसे करके बनाएंगे हम। अब की बार जो होगा ये ऐसे होगा, ऐसे, ये वाला डायग्राम ऐसे और यह वाला डायग्राम क्या होगा ऐसे। तो यानी कि जो ए और बी हैं उनके भी वाष्प दाब क्या होंगे, बढ़ जाएंगे, तभी परिणामी वाष्प दाब भी क्या होंगे, अधिक होंगे। तो मुझे लग रहा है ये बात समझ में आ गई। ये जो ब्लैक पेन थी, ये ब्लू पेन था, ये राउल्ट के नियम के अनुसार था, और जो जो रेड निशान से हमने बताए हैं यह अनादर्श विलयन के लिए हैं, जबकि विचलन क्या हो, धनात्मक हो, ध्यान रखिएगा, इसलिए यह अपनी लाइन से ऊपर है, यानी कि वाष्पदाब बढ़ गया। धनात्मक विचलन मतलब वाष्पदाब का मान अधिक होता है, ये लिखा है वाष्पदाब अधिक होता है राउल्ट के नियम से जो प्राप्त होता है। तो इतना समझ में आ गया आपको। अब आपके दिमाग में ये बात आ रही होगी, सर विलयन का वाष्पदाब तो बढ़ गया, लेकिन ये ए तथा बी के वाष्पदाब भी आपने बढ़ा दिए, ये क्यों बढ़ा दिए, ये तो वैसे ही रहने चाहिए। लेकिन ऐसा नहीं होता। जब विलयन में हमने कहा ए और बी के बीच में, अणुओं के बीच में लगने वाला आकर्षण बल कम होगा ए ए और बी बी के बीच में लगने वाले आकर्षण बल से, तो इन पर भी क्या होगा, प्रभाव पड़ेगा। तो इसके लिए हम एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। यहां पर हम एग्जाम्पल ले रहे हैं। सबसे पहले हम एग्जाम्पल ले रहे हैं एथेनॉल।
और दूसरा हम ले रहे हैं एसीटोन, प्लस क्या ले लिया, एसीटोन। एसीटोन का सूत्र होता है C H three C O C H three और एथेनॉल का होता है C two H five O H, इसको यहां लिख रहा हूं C two H five O H. अब एथेनॉल के अणुओं के बीच में जो बंध बनता है, आकर्षण बल बनता है, वह बनता है हाइड्रोजन बॉन्ड, यानी कि हाइड्रोजन बंध। कैसे बनता है हाइड्रोजन बंध, अब इसे समझ लेते हैं। हमने बनाया, इसका एक स्ट्रक्चर बनाते हैं। ये हमने बनाया सी, सी, यहां पर हाइड्रोजन, यहां पर हाइड्रोजन, यहां पे हाइड्रोजन, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन। तो कितने हो गए, सी के दो हो गए, एच के पांच हो गए, सी टू एच फाइव हो गया। और इसके साथ क्या जुड़ा हुआ रहता है, हम कहें एक ऑक्सीजन, और ऑक्सीजन के साथ जुड़ा हुआ रहता है एक हाइड्रोजन। तो ये एथेनॉल का एक, हम कह सकते हैं अणु का हमने संरचना सूत्र बना दिया यहां पर। अब इसके, इसमें हमें शो करना है कि हाइड्रोजन बंध कैसे बनती है। तो हाइड्रोजन बंध देखिए बच्चों, ये वाली हाइड्रोजन ऑक्सीजन के साथ ये हाइड्रोजन एक सिंगल बॉन्ड बना रहा है, सहसंयोजक बंध का निर्माण कर रहा है, लेकिन यह हाइड्रोजन बंध नहीं कहलाता। हाइड्रोजन बंध होता है कि एथेनॉल के दो अणुओं के बीच में बनने वाला जो बंध होता है उसे हम हाइड्रोजन बॉन्ड कहते हैं। अरे कैसे बनता है इसको समझते हैं। पहले हम इसमें थोड़ी सी चर्चा करेंगे। देखिए जब O और H एक सहसंयोजक बंध का निर्माण करते हैं तो हमने आपको पहले चैप्टर में भी बताया था, ठोस वाले चैप्टर में हमने कहा था यहां पर स्थिति क्या होती है, ये ध्रुवीय बनते हैं जिसे हम पोलर कहते हैं। पोलर यानी कि इनके बीच में जो एक एक इलेक्ट्रॉन होते हैं उन इलेक्ट्रॉनों को ऑक्सीजन थोड़ा अपनी ओर खींच लेता है। जब ऑक्सीजन अपनी ओर खींच लेता है तो इस ऑक्सीजन में ऋणात्मकता बढ़ जाती है, थोड़ी सी ऋणात्मकता ज्यादा हो जाती है। और हाइड्रोजन से इलेक्ट्रॉन दूर हो जाते हैं तो हाइड्रोजन में थोड़ी सी धनात्मकता आ जाती है। तो ये एक अणु के अंदर की चर्चा ये हो गई। अब हम दूसरा अणु बनाते हैं। दूसरा अणु भी हम नीचे बना रहे हैं, यहां पर हम बना लेते हैं। ये हमने बनाया C, इधर की ओर हम बना रहे हैं O, ये हो गया H। अब ये पता नहीं आपको दिखेगा कि नहीं दिखेगा, थोड़ा ऊपर बना दें कहीं नीचे से मिट ना जाए। तो ये हम बना रहे हैं C, यहां पर हमारा हो गया H, H, यहां पर C, H, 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 यहां पर हमारा क्या हो गया O। और O का हमने क्या करा, यहां पर थोड़ा सा मैं इसको यहां बना रहा हूं, थोड़ा आप ये समझिएगा, ये मैं ऑक्सीजन जो बना रहा हूं कार्बन के साथ ही में, तो ये मैंने यहां पर बना दिया, ये ये हमारा क्या बन गया ऑक्सीजन। और इस ऑक्सीजन के साथ जो हाइड्रोजन बनी हुई है, बंधी हुई है, थोड़ा और नीचे बनाऊं, आना भी चाहिए, ये ऑक्सीजन, और इसके साथ जो हाइड्रोजन बॉन्ड है वो ये है। यानी कि जैसे इस ओ के साथ ये हाइड्रोजन बंधा हुआ था, वैसे इस ओ के साथ ये हाइड्रोजन बंधा हुआ है। इसका अर्थ ये है कि इनमें भी इन्हीं की तरह ये वाला ऑक्सीजन थोड़ा ऋणावेशित हो जाएगा, ये वाला हाइड्रोजन थोड़ा धनावेशित हो जाएगा, क्योंकि जो बीच में जो सहसंयोजी बंध बन रहा है उसके जो दो इलेक्ट्रॉन है वो ऑक्सीजन की तरफ खिसक जाते हैं, जिसलिए इसमें थोड़ी सी ज्यादा ऋणात्मकता आ जाती है, और हाइड्रोजन से दूर जाते हैं इसलिए हाइड्रोजन में थोड़ी ज्यादा धनात्मकता आ जाती है। अब इन वाले ऑक्सीजन में और इस वाले हाइड्रोजन में जो बॉन्ड बनता है उसे हम कहते हैं हाइड्रोजन बॉन्ड, और इसको हम इस प्रकार से प्रदर्शित करते हैं, इस प्रकार से। तो यह जो बना है यह है हाइड्रोजन बॉन्ड। यह किसके केस में? एथेनॉल के केस में। तो हमने कहा कि चलिए विलयन बनाते हैं एथेनॉल और एसीटोन को मिला करके। अब एथेनॉल में क्या थे? एथेनॉल का एक अणु ये था, एक अणु ये था, इन दोनों ने आपस में क्या बना ली थी? बॉन्डिंग बना ली थी। अब क्या हुआ कि इनकी अच्छी खासी बॉन्डिंग थी, बॉन्डिंग थी तो यह हम कह सकते हैं ताप बढ़ाने पर यह कम वाष्पित हो रहे थे। लेकिन जैसे ही एसीटोन आया, एसीटोन ने इनके बीच के इस बॉन्ड को कैंसिल कर दिया। एसीटोन ने क्या करा, इनके बीच में ये बीच में घुस गया, देखो यहां से घुस गया, तो ये हाइड्रोजन बंध टूट गई। जब हाइड्रोजन बंध टूट गया तो ये वाला अणु अलग हो गया, ये वाला अणु अलग हो गया। अब ये अणु अलग-अलग होंगे तो निश्चित रूप से क्या होगा, इनके बीच की बॉन्डिंग कम होगी, अंतराणविक बल कम होगा, तो ये अधिक वाष्पीकृत होंगे, यानी कि इनके अंदर जो वाष्पशील होने का जो गुण है वो बढ़ जाएगा। काफी आसानी से समझ सकते हैं। और यदि वाष्पशीलता का गुण बन गया तो तभी हमने ये रेड कलर से ये बता रखा कि ये ब्लू कलर से तो राउल्ट के नियम के पालन के अनुसार जैसे जैसे मोल अंश होगा, ये हमारा क्या है, मोल अंश, जिसे हम एक्स या काई से रिप्रेजेंट करते हैं, ये मोल अंश की बात हो रही है। तो जैसे मोल अंश के साथ जो वाष्प दाब है उसका दाब मान क्या हो जाता है, बढ़ जाता है, वाष्प दाब बढ़ जाएगा। इसको हम एक और एग्जांपल से समझ सकते हैं। आपने कभी देखा होगा डैम बनाए जाते हैं, बड़े-बड़े बांध बनाए जाते हैं। तो बांध कैसे बनते हैं? एक बहुत बड़ा पानी का फ्लो आ रहा है, उसके बीच में हमने डैम बना लिए। डैम क्या होते हैं? छोटे-छोटे स्ट्रक्चर्स होते हैं, उनको आपस में जोड़ करके मजबूत बनाया जाता है। बिल्कुल वैसे ही जैसे ये एथेनॉल का ये वाला अणु इस अणु के साथ मिल करके एक बॉन्ड बना रहा था। लेकिन यदि आप उसी बांध को यदि बीच से एक जगह से थोड़ा सा भी काट दें तो क्या होगा, जैसे ही वो अलग-अलग होंगे उनके बीच में आपस में जुड़ने के कारण जो शक्ति थी वो शक्ति नहीं रह पाएगी, और वो टुकड़ों में विभाजित जो डैम होगा, बांध होगा, वो क्या होगा, बह जाएगा। ठीक वही बात यहां हुई, जब एथेनॉल के दो अणुओं के बीच में जो हाइड्रोजन बॉन्ड के कारण वो शक्तिशाली बंधे हुए थे, तो उनका वाष्प दाब क्या था, कम, क्योंकि उनकी वाष्पशीलता कम थी, तो वाष्प दाब कम था उनके कारण। लेकिन जैसे ही एसीटोन मिलाया, एसीटोन ने क्या करा, जो हाइड्रोजन बॉन्ड थी उसे तोड़ दिया। हाइड्रोजन बॉन्ड के कारण ये अलग हो गया, ये अलग हो गया, तो इनके बीच में बॉन्डेशन नहीं रही, तो ये अधिक वाष्पशील होंगे, जिसके कारण वाष्प दाब बढ़ गया। तो ऐसे प्रकार के वाष्प दाब को हम क्या कहते हैं, धनात्मक विचलन, ये हो गया हमारा धनात्मक विचलन। तो मुझे लगता है प्यारे बच्चों मेरी ये बात आपको समझ में आ गई होगी। आप इसे नोट कीजिए, फिर हम ऋणात्मक विचलन पे चर्चा करेंगे। तो प्यारे बच्चों अभी हमने अनादर्श विलयन में धनात्मक विचलन को समझा, अब इसी प्रकार से हम ऋणात्मक विचलन को भी समझ सकते हैं। तो अगला हमारा आता है ऋणात्मक विचलन। ऋणात्मक विचलन, ऋणात्मक विचलन धनात्मक विचलन का बिल्कुल उल्टा होगा। अर्थात कोई ऐसा अनादर्श विलयन जिसमें कि, जैसे कि हमने पहले आपको बताया था कि वह राउल्ट के नियम का पालन न करे और जो वाष्पदाब विलयन का राउल्ट के नियमानुसार होना चाहिए, यदि वह वाष्पदाब राउल्ट के नियमानुसार से कम आए तो ऐसे विलयनों को हम कहते हैं वह ऋणात्मक विचलन प्रस्तुत करते हैं। तो परिभाषा लिख लेते हैं। हमने कहा ऐसे अनादर्श, अनादर्श विलयन जो जिन विलयन जिनका वाष्पदाब, वाष्पदाब राउल्ट के नियमानुसार प्राप्त वाष्पदाब से कम होता है, कम होता है, ऋणात्मक विचलन वाले, वाले अनादर्श, अनादर्श विलयन कहलाते हैं, विलयन कहलाते हैं। तो मुझे लगता है समझ में आ गया होगा। यदि धनात्मक समझ में आ गया तो ऋणात्मक भी आपको समझ में आ गया। अब यहां पर हम फिर से वही चर्चा करते हैं। हमने कहा विलयन बना था, विलयन बना किससे मिलकर के बना? विलेय से, विलायक में मिलाने पर, विलेय और विलायक। मान लेते हैं ये ए है, इसके अणु बी से प्रदर्शित कर रहे हैं, तो इसके अणुओं के बीच में लगने वाला बल क्या होगा? ए ए, और इसके अणुओं के बीच में लगने वाला बल क्या होगा? बी बी। और इन दोनों के अणुओं के बीच में लगने वाला बल क्या होगा? ए बी। अब ऋणात्मक विचलन का अर्थ है कि ए तथा बी के अणुओं के बीच में लगने वाला जो अंतराण्विक बल है वह काफी ज्यादा होगा। किसकी तुलना में? ए ए के अणुओं के बीच में लगने वाले बल और बी बी के अणुओं के बीच में लगने वाले बल की तुलना में। तो लिख लेते हैं, ए बी के बीच लगने वाला बल ए ए तथा बी बी के बीच लगने वाले बल से अधिक होता है। वहां कम होता था, यहां अधिक होता है। तो यदि अधिक होता है तो इसको ऋणात्मक विचलन क्यों कहते हैं? इसलिए कहते हैं क्योंकि जब हम कहें विलेय और विलायक के अणुओं के बीच लगने वाला जो बल है, ए तथा बी के बीच में लगने वाला जो अंतराणविक बल है, यदि वो बल ज्यादा हो जाएगा तो विलयन वाष्पशील कम होगा, और वाष्पशील कम होगा तो उस हम कह सकते हैं कंटेनर्स के अंदर, उस बॉक्स के अंदर जो वाष्प उत्पन्न होगी उसकी मात्रा पहले की अपेक्षा कम होगी, और यदि कम होगी, वाष्प की मात्रा कम होगी तो वाष्प दाब कम होगा। इसीलिए यहां बोला गया है कि ऐसे अनादर्श विलयन जिनका वाष्प दाब राउल्ट के नियम अनुसार प्राप्त वाष्प दाब से कम होता है। तो डायग्राम में कैसे शो करेंगे? डायग्राम में ऐसे शो करते हैं इसे। इसमें हम मान लेते हैं दो बना देते हैं, यहां पर ए की वैल्यू यहां जीरो है, एक्स ए कह सकते हैं, यहां एक्स ए की वैल्यू कितनी आ गई वन, यहां एक्स बी की वैल्यू वन है, एक्स बी की वैल्यू वन है, यहां एक्स बी की वैल्यू जीरो है। तो इन डायग्रामों को हम ऐसे बना सकते हैं। हमने कहा ये सीधा बनाएंगे ऐसे, और इसके लिए हमने बना दिया डायग्राम ऐसे, तो ये आ गया। और ये हमारा किसको प्रदर्शित कर रहा है? ये हमारे वाष्प दाब को, वाष्प दाब, ये वाई अक्ष वाष्प दाब को, और ये हमारा क्या है, मोल अंश, एक्स मोल अंश हो गया ना, इसको प्रदर्शित कर रहा है। तो अब इसका जो परिणामी वाष्प दाब होना चाहिए था राउल्ट के नियम अनुसार, यदि एक्स ए वाला इस तरीके से, एक्स बी वाला ऐसे, तो इनका परिणामी ऐसे प्रदर्शित होना चाहिए था, इस प्रकार से होता प्रदर्शित। लेकिन हमने कहा क्या स्थिति है कि ये ए बी के बीच में लगने वाला आकर्षण बल क्या है, ज्यादा ज्यादा है, तो ये कम वाष्पशील होंगे, और कम वाष्पशील होंगे तो ऊपर वाष्प दाब, वाष्प की मात्रा जो होगी, गैस की मात्रा, वह कम होगी, और कम होगी तो कम दाब लगेगा, दाब कम लगेगा यानी कि हम कह सकते हैं, कैसे इसके डायग्राम बना सकते हैं, इसके डायग्राम देखिए ऐसे बनाएंगे, ये भी क्या हो जाएगा, वाष्प दाब कम, इसका भी वाष्प दाब कम, तो परिणामी का भी वाष्प दाब कम हो जाएगा। तो ये हमारे ऋणात्मक विचलन के डायग्राम ऐसे होंगे। यह किसको प्रदर्शित कर रहे हैं, यह परिणामी को प्रदर्शित कर रहे हैं, यानी कि P को प्रदर्शित कर रहे हैं। ये किसको प्रदर्शित कर रहा था, ये पी ए को। एक ये दूसरा किसको प्रदर्शित कर रहा है, ये कर रहा है ऐसे वाला, ये है पी बी को।
उसको प्रदर्शित कर रहा है। तो इस प्रकार से हम इसे प्रदर्शित कर सकते हैं। कारण मैंने बता दिया, क्योंकि ए बी के बीच में लगने वाला आकर्षण बल अधिक है, आकर्षण बल अधिक है तो थोड़ी सी ऊर्जा पा करके वो बंध आपस में टूटेंगे नहीं, नहीं टूटेंगे तो वाष्पशील कम होंगे, वाष्पशील कम होंगे तो अलग कम वाष्प बनेगी कंटेनर के अंदर। यहां वाष्प की मात्रा यदि बॉक्स बनाते तो वाष्प की मात्रा कम होती, और कम होती तो कम वाष्प दाब होगा। यही पूरी की पूरी हम कह सकते हैं लॉजिक है इसके पीछे। तो इतनी बात हमारे को ये समझ में आ गई है। अब यदि इसका एक एग्जाम्पल लें तो हम एग्जाम्पल ले सकते हैं। हमने पिछली बार लिया था एसीटोन, यहां पर भी हम एक एग्जाम्पल में एसीटोन और दूसरा ले रहे हैं क्लोरोफॉर्म। क्लोरोफॉर्म एक हमारा हम कह सकते हैं विलायक है, एक हमारा विलेय है। तो एसीटोन का सूत्र हम जानते हैं C H three C O C H three, chloroform का सी एच सी एल थ्री। अब ये मान ले ए हो गया, ये क्या हो गया, बी हो गया। अब ए बी के बीच में लगने वाला जो बंध है वह ए ए और बी बी के बीच में लगने वाले बंध की तुलना में अधिक शक्तिशाली है। तो इन दोनों के बीच में जो हम बंध बना रहे हैं वो बना रहे हैं हाइड्रोजन बंध। कैसे बनेगा इसको भी समझिए। हम ऐसे लिख सकते हैं सी डबल बॉन्ड ओ, यहां पे हमारा आ गया सी एच थ्री, इधर की ओर सिंगल बॉन्ड सी एच थ्री, इधर की ओर बनाए तो ये हमारा आ गया एच, ये सी, और यहां पर हमारा क्या आ गया C L C L C L, ये आ गया। ये दोनों के स्ट्रक्चर हो गए। अब इन दोनों के बीच में क्या बन जाता है, हाइड्रोजन बंध बन जाता है। तो इनके बीच में क्या बन गया, हाइड्रोजन बंध, ये बन गया हाइड्रोजन बंध। तो ये क्या था, ए, ये क्या हो गया, बी, बीच में इनके कौन सा बंध बन गया, हाइड्रोजन बंध, जो क्या है अधिक शक्तिशाली है। किसकी तुलना में, एसीटोन एसीटोन के अणुओं के बीच में लगने वाले आकर्षण बल और क्लोरोफॉर्म क्लोरोफॉर्म के अणुओं के बीच में लगने वाले आकर्षण बल की तुलना में तो ये शक्तिशाली हो गया। इसलिए हम कहते हैं ए बी के बीच में लगने वाला आकर्षण बल शक्तिशाली, तो वाष्प दाब कम, वाष्प दाब कम तो कौन सी विचलन, ऋणात्मक विचलन होगा। तो प्यारे बच्चे मुझे लग रहा है आसानी से आपको समझ में आ गया होगा। अब हम यहां पर एक और टर्म का एक्सप्लेन करेंगे जिसे हम कहते हैं स्थिर क्वाथी। स्थिर क्वाथी, स्थिर क्वाथी इंग्लिश में कहते हैं A Z E O T R O P R S, azeotropes. स्थिर क्वाथी का अर्थ होता है कि यदि कोई हम एक ऐसा विलयन लें जो कि दो घटकों से बना हो, हम जितने भी विलयन इस चैप्टर में चर्चा कर रहे हैं उसमें केवल हम कहते हैं द्विअंगी हैं, केवल दो ही हैं, एक विलेय है एक विलायक है, और तीसरी चीज हमने नहीं मिला रहे। तो फिर वही कंडीशन यहां पर आ रहे हैं कि यदि हम कोई एक द्विअंगी विलयन लें और वह द्विअंगी विलयन में वो जो दोनों घटक हैं जिनसे मिलकर के विलयन का निर्माण हो रहा है, उनका जो संगठन है जितना वो द्रव अवस्था में हो उतना ही उसका रेशियो किसमें हो, वाष्प अवस्था में हो, तो ऐसे हम कह सकते हैं विलयन को या इस प्रकार के विलयन को हम क्या कहेंगे, स्थिर क्वाथी कहेंगे। तो हमने क्या कहा, ऐसे द्विअंगी विलयन जिनमें दोनों अवयवों का संगठन संगठन द्रव तथा वाष्प अवस्था में, अवस्था लिखे प्रावस्था लिखे, अवस्था में समान हो, समान हो, स्थिर क्वाथी कहलाते हैं, स्थिर क्वाथी कहलाते हैं। और एक और क्वालिटी होती है इनकी, इनका जो ताप होता है, मतलब जो एक प्रकार से कह सकते हैं, जो हम कह सकते हैं स्थिर ताप पर ये क्या करते हैं, क्वथनांक होता है। क्या लिखते हैं, स्थिर ताप पर उबलते हैं, उबलते क्वथनांक वही उबलते हैं। तो हमारा क्लियर हो गया कि ऐसे द्विअंगी विलयन यानी कि जिसमें एक विलय हो एक विलायक हो, उनको आपस में मिलाया तो हमने कहा कि जो उनका संगठन द्रव अवस्था में होगा ठीक वही संगठन उनका किस अवस्था में होगा, गैसीय अवस्था में होगा, यानी कि वाष्प अवस्था में होगा। यदि हम कहें द्रव अवस्था में एक है यानी कि विलय विलायक के मोलों की संख्या मैंने कहा मान लेते हैं सौ है, और विलाय विलय के मोलों की संख्या, विलायक के मोलों की संख्या सौ और विलय के मोलों की संख्या मैंने कहा तीस है, तो यदि हम कहें कि वह कहां पर हो, वाष्प अवस्था में हो, तो उनके मोलों में यही अनुपात वाष्प में भी होगा, यानी कि गैसीय अवस्था में भी होगा। तो ऐसे जो विलयन होते हैं उनको हम क्या कह देते हैं, स्थिर क्वाथी कहते हैं। तो मुझे लग रहा है इतनी बात समझ में आ गई होगी। अब स्थिर क्वाथी विलयनों में हमने कहा कि इनका जो ताप होता है, जो उबलते हैं वो स्थिर ताप पर उबलते हैं, लेकिन ये तब है यदि हम आदर्श विलयन की बात करें। आदर्श विलयन का तो इनमें क्या हो जाता है, स्थिर ताप पर उबलते हैं। लेकिन यदि विलयन आदर्श ना हो यानी कि अनादर्श हो, तो हमने देखा था अनादर्श विलयन दो प्रकार के होते हैं, एक ऋणात्मक विचलन वाला, एक धनात्मक विचलन वाला। तो यदि आदर्श विलयन और अनादर्श विलयन में हमने आपको अंतर बताया था कि वो राउल्ट के नियम का पालन करते हैं आदर्श विलयन सभी कह सकते हैं सांद्रताओं पे, और अनादर्श विलयन सभी सांद्रताओं पे राउल्ट के नियम का पालन नहीं करते। दूसरा आदर्श विलयन में, आदर्श विलयन की यदि यहां पर मैं बनाऊं, मैंने कहा आदर्श विलयन ए और बी से मिलकर के बना जा, तो ए ए के अणुओं के बीच में जो आकर्षण बल लग रहा है, ठीक इसी प्रकार से हम कहेंगे बी बी के बीच में अणुओं के बीच में जो आकर्षण बल लग रहा है वह बराबर होगा ए और बी के अणुओं के बीच में लगने वाले आकर्षण बल की तुलना में। तो ये आदर्श विलयन होते हैं। और अनादर्श में क्या होता है, ए बी के बीच में लगने वाला जो बल होगा या उनकी जो अन्योन्य क्रियाएं होगी वो ए ए तथा बी बी के बीच में होने वाली अन्योन्य क्रियाओं की तुलना में अलग होगी, या तो कम होगी या ज्यादा होगी। और कम ज्यादा पर ही हमने क्या करा था, अनादर्श विलयन को धनात्मक विचलन और ऋणात्मक विचलन दो भागों में बांटा था।
तो अब यदि हमारे पास एक अनादर्श विलयन हो तो उसमें कहें उसमें धनात्मक विचलन भी होगा, ऋणात्मक विचलन भी होगा। तो यदि हम कहें धनात्मक विचलन ले लेते हैं, इसमें इसके दो भाग होते हैं, एक को हम कहते हैं न्यूनतम, जिसको हम कहते हैं क्वथनांक स्थिर क्वाथी, न्यूनतम क्वथनांक स्थिर क्वाथी विलयन। इनकी खास बात क्या होती है, ये कब प्राप्त होते हैं, यदि अनादर्श विलयन हमारा क्या हो, अधिकतम धनात्मक विचलन वाला हो, यानी कि अधिकतम धनात्मक धनात्मक विचलन विचलन वाला विलयन, अधिकतम धनात्मक विचलन वाला विलयन, तो वो क्या होगा, न्यूनतम क्वथनांक स्थिर क्वाथी कहलाएगा। और दूसरा होता है हमारा अधिकतम क्वथनांक स्थिर क्वाथी, स्थिर क्वाथी। तो ये हमारा क्या होता है कि जो अनादर्श विलयन ऋणात्मक विचलन वाले होते हैं, यानी कि अधिकतम या अधिक ऋणात्मक ऋणात्मक विचलन वाला विलयन, जो अधिकतम ऋणात्मक विचलन वाला विलयन होगा उसको यदि हम स्थिर क्वाथी में लेंगे तो हम कहेंगे उसे अधिकतम क्वथनांक स्थिर क्वाथी विलयन होगा वो। तो इतनी बातें मेरे को लग रहा है समझ में आ गई होगी। अब स्थिर क्वाथी विलयन की एक और खास बात होती है, दो चीजें तो हमने आपको बता दी। पहला तो वो स्थिर ताप पर उबलते हैं, दूसरा हमने कहा चाहे उसको द्रव अवस्था में लीजिए चाहे वाष्प अवस्था में लीजिए, दोनों ही अवस्थाओं में उनका जो संगठन होगा जिनसे मिलकर के विलयन बन रहा है वो क्या होगा, समान होगा। तीसरी, इनको प्रभावी, ये प्रभाजी आसवन विधि द्वारा इनको अलग-अलग नहीं किया जा सकता, ये इंपॉर्टेंट बात है, ध्यान रखिएगा। क्या कहा हमने, प्रभाजी आसवन विधि द्वारा इन्हें पृथक नहीं किया जा सकता, नहीं किया जा सकता। तो इस चीज को भी प्यारे बच्चों ध्यान दीजिएगा, प्राइवेट बुक्स में बहुत कम जगहों पर ये हम कह सकते हैं इस टाइप की चर्चा की गई है स्थिर क्वाथी की, लेकिन NCERT में की गई है। तो आपको NCERT की एक एक टॉपिक को, एक एक पॉइंट को बिल्कुल ध्यान देते हुए चलना है यदि आप अच्छी तरीके से chemistry को समझना चाह रहे हैं, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की अच्छी तैयारी करना चाह रहे हैं, क्योंकि ये कुछ बातें आगे के कुछ चैप्टर्स में रिपीट होगी हमारी, और यहां पर यदि आपने वो समझा हुआ होगा तो आगे वो आपके काफी काम आएगी।
तो मुझे लगता है आज की क्लास काफी आसान थी, जिसमें हमने मुख्य रूप से समझा आदर्श और अनादर्श विलयनों को। फिर अनादर्श विलयन को हमने दो भागों में बांटा, एक हमारा था धनात्मक विचलन, दूसरा था ऋणात्मक विचलन, और लास्ट में हमने समझा स्थिर क्वाथी क्या होते हैं। तो काफी आसान था, थ्योरेटिकल पोर्शन पूरा का पूरा है। यदि आपके कहीं पर कोई डाउट होते हैं तो निसंकोच कमेंट बॉक्स में जरूर लिखेगा। तो फिर मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए गुड बाय।